हे गाइस व्हाट्स अप तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav IAS Academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of six of August 2020। तो गाइस आज है 6 अगस्त 2020 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. तो गाइज डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले अगर आपको इन सारी चीज़ों से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए और इस The Hindu complete newspaper की पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav IAS Academy. As you can see click करोगे तो यहाँ पर नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आ रहा होगा और यहाँ पे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आप देख सकते हैं study material related to UPSC. Daily आपको The Hindu analysis मिलता है in the form of a video. साथ ही साथ आपको डेली The Hindu newspaper की पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाती है। साथ ही साथ आपको डिजिटल नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। डिजिटल नोट्स यानी कि जितने भी हमारे करंट अफेयर्स प्रेजेंट होते हैं The Hindu newspaper में, उनके रिगार्डिंग जितना भी स्टैटिक पोर्शन होता है, बैकग्राउंड एनालिसिस होता है, वो सब आपको टेलीग्राम पर यहाँ पे मिल जाता है हमारे चैनल पर, ताकि आप स्टैटिक पोर्शन को करंट अफेयर से लिंक कर सकें। That is the main thing in the UPSC. जिसने ये काम कर लिया वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट क्लियर करेगा, क्योंकि ये सबसे मेन काम होता है। स्टैटिक पोर्शन को क्या करना होता है, करंट अफेयर से लिंक करना होता है, क्योंकि जो करंट अफेयर्स होता है उसका स्टैटिक पोर्शन होता है, उसमें से ही सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना। उसके लिए आप बाद में अगर हम फ्री गाइडेंस अगर आपको चाहिए तो आप इंस्टाग्राम अकाउंट मेरा यहाँ पे फॉलोअप कर सकते हैं और यहाँ पर अपनी फ्री गाइडेंस बिल्कुल पूरी तरह से ले सकते हैं। तो आप यहाँ पर मुझसे चीज़ें पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे इंस्टाग्राम अकाउंट आप मेरा देख सकते हैं, दीपक अंडरस्कोर यहाँ पे नीचे अंडरस्कोर लगा हुआ है dash one triple zero four के नाम से मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। ओके, तो चलते हैं वापस अपने न्यूज़पेपर के ऊपर। और आगे बढ़ने से पहले जो टेलीग्राम का लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, ताकि आप जाकर डिस्क्रिप्शन में से क्लिक करके जाकर भी टेलीग्राम को ज्वाइन कर सको। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, एक छोटा सा सपोर्ट दिखा सकते हैं आपको, सिर्फ क्लिक करना है, एक छोटा सा सपोर्ट दिखा के आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आप कोई भी यहाँ पे वीडियो मिस ना करें, क्योंकि डेली आपको ऐसा एनालिसिस मिलता है। साथ ही साथ आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दी जाती हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई आपसे चार्ज वगैरह नहीं पे करा जाता, फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कर दी जाती हैं। तो guys do not forget to subscribe the channel. Now come to the page number first. सबसे पहले पेज नंबर फर्स्ट पे आते हैं, देखते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स हैं which we have to cover. अभी हम देखें तो ये आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि अभी कल भूमि पूजन हुआ उसके रिलेटेड यहाँ पर ये आर्टिकल्स हैं। काफ़ी सारे आर्टिकल्स इससे रिलेटेड भूमि पूजन से आए हैं आज के न्यूज़पेपर में। ऑब्वियस सी बात है कल ही हुआ है तो आने ही थे आर्टिकल। तो अभी चलते हैं हम आगे, देखते हैं हमारे लिए पेज नंबर वन पे आज कोई भी आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप यहाँ पे ये देख सकते हैं सीबीआई के बारे में है। तो सीबीआई के बारे में आप लोग सभी लोग अच्छी तरीके से जान चुके हैं, मुझे पता है, क्योंकि बहुत बार आप लोगों ने यहाँ पे आंसर दिए हैं सीबीआई के बारे में, ठीक है। तो आज हम आपसे नहीं पूछने वाले क्योंकि आप एक्सपर्ट हो गए हो। चलो फिर पेज नंबर टू पे आता है। पेज नंबर टू के ऊपर कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है।
उसके बाद पेज नंबर थ्री के ऊपर भी कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि जो हमारा स्टेट हो गया, ये सारी जगह हो गई, ईस्ट वेस्ट, यहाँ के आर्टिकल्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। अब आते हैं, एक आर्टिकल इंपॉर्टेंट आता है हमारे लिए, वेस्ट ऑन यमुना बैंक। जो यमुना बैंक के वेस्ट है जितना भी, वो यहाँ पे एनजीटी क्या कर रही है, उसके रिगार्डिंग पेनल्टी को वॉर्न कर रही है, ठीक है। क्या कह रही है, ठीक है, यानी कि मतलब क्या है, जितना भी वेस्ट है हमारा यमुना बैंक पे, उसके रिगार्डिंग एनजीटी कह रही है कि पेनल्टी के लिए वॉर्न करा जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ की पेनल्टी चार्ज करी जाएगी अगर और भी गंदगी करोगे रिवर के अंदर तो। जो आर्टिकल है अब इंपॉर्टेंट नहीं है आर्टिकल, बट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हमारे लिए एनजीटी है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। ये है कौन सी बॉडी, इसका काम क्या है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, that is the main thing. तो चलते हैं हम लोग बात करने। सबसे पहले देखें जो एनजीटी है हमारा, वो जीएस पेपर टू और थ्री में आता है, ठीक है। और जो यूपीएससी के साइड से गिवन टॉपिक है वो यहाँ पर कंजर्वेशन ट्रिब्यूनल स्टैट्यूटरी बॉडीज, इसके अंडर में अब हमारा जो करंट अफेयर है वो कैसे हम लिंक कर सकते हैं। करंट अफेयर हमारा एनजीटी के रिगार्डिंग है, है ना, कि एनजीटी ने यही काम करा है। अब स्टैटिक पोर्शन क्या है वो हमारा एनजीटी है, और एनजीटी किस टॉपिक में आएगा, इस टॉपिक में, और यूपीएससी की तरफ से ये सारे टॉपिक हमारे को गिवन है। तो यानी कि एनजीटी हो जाता है हमारे लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि यूपीएससी के अकॉर्डिंग यहाँ पे फॉलोअप करता है चीज़ों को। तो एनजीटी है क्या, सबसे पहले एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है जो कि सेटअप करी गई है अंडर एनजीटी एक्ट 2010, यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के अंडर में इसको एस्टेब्लिश करा गया, ताकि जितने भी एनवायरनमेंट से, एनवायरनमेंट से रिलेटेड इश्यूज हैं उनसे कॉम्बैट करा जा सके, उनसे लड़ा जा सके। यानी कि सीधा सीधा मतलब है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारी बॉडी वर्क करती है। अब, अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो देखो, जो एनजीटी है, इंडिया ऐसी कंट्री है, इंडिया पूरी दुनिया में थर्ड ऐसी कंट्री है जिसने ऐसी कोई body related to environment protection, ऐसी कोई बॉडी को लॉन्च किया है, एस्टेब्लिश किया है, ठीक है। इंडिया जो है ऐसी थर्ड कंट्री है, किसके बाद, पहली कौन है, ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद न्यूजीलैंड, उसके बाद इंडिया ऐसी हमारी थर्ड कंट्री है जिसने एस्टेब्लिश किया है एनजीटी। ओके, एनजीटी क्या है, मैंडेट करती है ताकि जितने भी यहाँ पे डिस्पोजल्स हैं, एप्लीकेशंस हैं, ये सब अपील यानी कि फाइल वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं, अगर कोई प्रॉब्लम्स होती है तो उसके रिगार्डिंग जितनी भी चीज़ें फाइल वगैरह करते हैं वो सब, और कि कितने विद इन सिक्स मंथ्स, छः महीने के अंदर ये सारी चीज़ें फाइल करी जाती हैं एनजीटी में। उसके बाद एनजीटी के अब हेडक्वार्टर की बात करें तो जो इसका मेन हेडक्वार्टर है वो है हमारा न्यू दिल्ली में, और उसके कुछ ब्रांचेस हैं, प्रिंसिपल ऑफिसेस हैं, वो कहाँ पर हैं, भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई, और यहाँ पे चार हमारे बाकी जो हैं, यहाँ पर कुछ ब्रांचेस वगैरह हमारी मिली जाती हैं, ठीक है। तो एनजीटी के यहाँ पे याद रख सकते हो आप कि कब फॉर्म हुई, किस कौन से एक्ट के थ्रू फॉर्म हुई, और इसका एम क्या है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। ये तीन चार चीज़ें आप बॉडीज़ के लिए रिगार्डिंग अगर पढ़ लेते हो अच्छे से तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको कोई भी बॉडी से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली जो है उसे सॉल्व कर दोगे। नाउ चलते हैं आगे, पेज नंबर फोर के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल आता है, book those directly involve in hooch tragedy. Hooch tragedy के बारे में पिछले दो दिन से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ।
आपको पता चल गया होगा हुच ट्रेजेडी क्या होती है। तो यहाँ पे बात क्या हो रही है, जो अभी यहाँ पर इस हुच ट्रेजेडी में इन्वॉल्व थे लोग, यहाँ पर उनको अभी देखा जाएगा, उनके रिगार्डिंग यहाँ पे जो है स्टेप वगैरह उठाया जाएगा। हुच ट्रेजेडी होती क्या है बेसिकली, जितनी भी इलिसिट लिकर होता है, इलिसिट लिकर यानी कि अवैध जो दारू वगैरह बनाई जाती है, उसके रिगार्डिंग जो है वो जो अवैध दारू बनाई जाती है वो बहुत गलत तरीके से बनाई जाती है। उससे क्या होता है, किसी पर्सन की अगर कोई उसे कंज्यूम करता है तो उसकी डेथ हो जाती है, क्योंकि अब हमने क्या पढ़ा था कि उसमें मीथानॉल आ जाता है, ठीक है। मीथानॉल इंसान के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक होता है कि ऐसा होता है कि अगर आप मिथेनॉल कंज्यूम कर लेते हो थर्टी एम एल तक तो 10 से 30 घंटे के बीच में आपकी डेथ भी हो सकती है। इतना ज़्यादा यहाँ पर वो है, इतना ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो उसको कभी-कभी वहाँ पे मिक्सअप कर दिया जाता था, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ केमिकल सब्सटेंस इस तरीके से मिला के उस लिकर को बनाते थे, उस अवैध दारू को बनाते हैं कि उसमें जो है मिथेनॉल जो है वो अपना आप प्रोड्यूस हो जाता है। दैट इज़ वाई यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डेथ होती हैं। अब यहाँ पर देखोगे हर साल का है ये, हर साल काफ़ी डेथ होती हैं। अभी यहाँ पर कुछ ट्रेजेडी देखी गई जिसमें 113 लोग मारे गए। तो अब यहाँ पर इसके बारे में आप जान सकते हो। और हुच ट्रेजेडी के बारे में हम पिछले दो दिन, दो दिन से हमने कवर करा है, इसी वजह से मैंने आपको नोट्स में से नहीं पढ़ाया, ठीक है। नोट्स बाकी प्रोवाइड करे गए हैं टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर नोट्स हैंगे, ठीक है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं और नोट्स बना सकते हैं। तो नोट्स की टेंशन ना लें, नोट्स आपको सारे मिल जाएंगे। बस मैंने आपको बता दिया हुच ट्रेजेडी के बारे में फिर से। नाउ चलते हैं आगे, पेज नंबर फाइव के ऊपर कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। पेज नंबर सिक्स के ऊपर आते हैं अपना एडिटोरियल। एडिटोरियल आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। एडिटोरियल में हमारे कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम ये वाला एडिटोरियल देखते हैं, डिले स्टार्ट। अब यहाँ पे डिलेड स्टार्ट के बारे में बात हो रही है कि जो आईपीएल है, इंडियन प्रीमियर लीग, ठीक है, तो अभी क्या होने वाला है, स्टार्ट होने वाला है। कहाँ पर स्टार्ट होगा, यूएई में होने वाला है। डेट आप देखोगे क्या दे रखी है, सितंबर नाइनटीन, उन्नीस सितंबर से दस नवंबर तक यहाँ पर जो आईपीएल हमारे चलेंगे, ठीक है। तो अभी इसके रिगार्डिंग बात हो रही है कि ये स्टेप अभी नहीं उठाना चाहिए था, क्योंकि आईपीएल अगर देखो आप स्टार्ट कर रहे हो कोई बात नहीं, यहाँ पर क्या हो सकता है, एक should not put public health risk, यानी कि हम लोगों को पब्लिक हेल्थ, जो पब्लिक की हेल्थ है उसको रिस्क की नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर आईपीएल होंगे तो जाएंगे लोग देखने। तो चलो फिर देखते हैं, आगे चलते हैं क्या होता है। अभी पेज नंबर हमने सिक्स पे अपना फर्स्ट आर्टिकल कवर किया, फर्स्ट एडिटोरियल कवर किया। उसके बाद नेक्स्ट एडिटोरियल आता है हमारा ये बेरूत बैटर्ड। अब यहाँ पे हुआ क्या है, जो लेबनान है, लेबनान में क्या चीज़ें हुई हैं, एक अभी यहाँ पर ब्लास्टिंग हुई है। ब्लास्टिंग किस चीज़ को लेकर हुई है, आप देखोगे एक यहाँ पर टन्स ऑफ अमोनियम नाइट्रेट थी, यानी गैस, आप समझ सकते हो कि कोई गैस यहाँ पर जो है वो भी ब्लास्ट हुई है। उसमें कहाँ से हुई है वो ब्लास्ट, पूरे के पूरे वेयर हाउस से। आप देख सकते हो सत्ताईस सौ टन, सत्ताईस सौ ton, that is the big big number, okay. सत्ताईस सौ टन यहाँ पे अमोनियम नाइट्रेट जो है ये ब्लास्ट हो गया है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बुरी सिचुएशन हो गई है बेरूत में काफ़ी ज़्यादा बुरी सिचुएशन हो गई है, ठीक है। 135 लोग यहाँ पर क्या हुआ है, मर चुके हैं, 4000 अभी यहाँ पर हुआ है, घायल हैं, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग क्या होना है, उसके रिगार्डिंग यह है कि बहुत ज़्यादा फोकस दे के चलना है और उसको हेल्प करनी है हम लोगों को, ठीक है। इमीडिएट फोकस जो है उसके ऊपर देना है। जितने लोग यहाँ पे डेथ हुए हैं, जितने लोगों की, जितने लोग अभी घायल हैं उनके ऊपर ध्यान दो। साथ ही साथ जितने स्टेक होल्डर्स हैं, सुन्नी पार्टी से लेके शिया हिजबुल्लाह तक जितने भी हैं वो सब मिलके काम करना चाहिए उन लोगों को। जितनी कंट्रीज़ हैं उस रीजन के आसपास, ठीक है, जो लेबनान है हमारा, आपका वो तो मैं मैप में दिखाता हूँ, चलो अभी मैप में दिखाएंगे हम आपको। जो लेबनान कंट्री, यहाँ पे लेबनान के इर्द गिर्द जो कंट्रीज़ हैं उनको हेल्प करनी चाहिए उसकी, ताकि जो ये सिचुएशन है इससे ये लोग जाकर अच्छी तरीके से निपट सकें, क्योंकि यहाँ पे सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा बुरी बन चुकी है, क्योंकि 2700 टन अमोनियम नाइट्रेट जो है यहाँ पर डिवास्ट हो चुका है और क्या हो चुका है, ब्लास्ट हो चुका है। ओके, तो अभी हम बात करते हैं अपना नेक्स्ट आर्टिकल की। इससे पहले हम लोग लोकेशन देख लेते हैं अपनी लेबनान की, है ना। इंडिया के कंपैरिजन में लेबनान देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। Now let's jump on to it. तो फिर चलो भाई मैं आपको लेबनान की लोकेशन दिखा देता हूँ एज़ कंपेयर टू इंडिया। चलो आते हैं अपने यहाँ पर, जैसे कि हम लोग यहीं पर डिस्कस करते हैं सारी चीज़ों को। तो फिर सर्च करते हैं बेरूत, आप देख सकते हो बेरूत जो कि लेबनान में प्रेजेंट है अभी, तो हमने सर्च किया है इसे। तो आ, अभी आप यहाँ पर ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो फिर सर्च करते हैं हम बेरूत अपने लेबनान को, फिर उसके बाद ये हमारा यहाँ पर प्रेजेंट है। ओके, आप देखोगे इंडिया हमारा कहाँ पर है, इंडिया ये है, इंडिया के कंपैरिजन में बेरूत कहाँ पर है, इंडिया के कंपैरिजन में बेरूत हमारा ये है, यहाँ पे प्रेजेंट है बेरूत। ओके, तो अभी आप यहाँ पर ये सारी चीज़ें देख सकते हो, यहाँ पर ये हमारा बेरूत प्रेजेंट है। यहाँ पर जो है गैस अभी जो है अमोनियम नाइट्रेट जो है वो यहाँ पर ब्लास्ट हुआ है। तो उसके रिगार्डिंग बात की जा रही है, जो आसपास की इर्द गिर्द कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पर इसकी हेल्प करें और इसको सिचुएशन से निकालें। लेबनान हमारा बिल्कुल लेबनान यहाँ प्रेजेंट है। ओके, बेरूत क्या है हमारी कैपिटल ऑफ लेबनान, लेबनान की कैपिटल है बेरूत, याद रखना। तो फिर चलो हमने काफ़ी सारी चीज़ें कवर करी इसके बारे में। अब चलते हैं हम लोग अपने वापस न्यूज़पेपर के ऊपर। Now we have covered this article. अब हमने इसकी लोकेशन भी देख ली, क्योंकि लोकेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। जो भी कंट्री की लोकेशन आती रहेगी मैं आपको वहाँ पर दिखाता रहूँगा, ताकि आपको जो है क्लैरिटी मिल जाए कि हाँ वो लोकेशन है कहाँ पे, इंडिया के कंपैरिजन में यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कहाँ पर है, ठीक है। ये चीज़ आपको एक क्लैरिटी हो जानी चाहिए। और नेक्स्ट आर्टिकल आता है माइग्रेंट वर्कर्स के ऊपर। अब माइग्रेंट वर्कर्स जो है, अब यहाँ पर बात क्या हो रही है इस आर्टिकल में, इस आर्टिकल में कुछ इतनी खास बात नहीं है, कुछ हम माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में थोड़ी बहुत बातें जानेंगे, ठीक है। और कुछ यहाँ पर क्या बातें जानने को मिलेंगी कि जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो अपने घर जा रहे हैं ताकि वो अपनी ये कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पे अपनी फैमिली के साथ जाएं, ठीक है, अकेले नहीं मरना चाहते वो, फैमिली के साथ जाएं, फैमिली के पास जाएं, ठीक है।
तो इसी वजह से यहाँ पर ये अब अपना जो है अपने घर की तरफ लोग जा रहे थे माइग्रेंट वर्कर्स जितने अभी कितनी ज़्यादा सिचुएशन देखने को मिली है कोविड नाइन्टीन को लेकर। कोविड नाइन्टीन जो आया, फिर उसके बाद लॉकडाउन लगा, लॉकडाउन के बाद माइग्रेंट वर्कर्स थे सबसे ज़्यादा जिन्होंने प्रॉब्लम फेस करी है। अब बात करें अनएम्प्लॉयमेंट जो है एक पार्ट ऑफ लाइफ बन गया है। जो इंडियन लेबरिंग क्लासेस हैं ये much less rattled by joblessness, यानी कि अभी आप देखोगे काफ़ी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है काफ़ी ज़्यादा हायर है पहले से, ये नहीं कि अभी लॉकडाउन के बाद हुआ है, काफ़ी काफ़ी पहले से यहाँ पर जो है बेरोज़गारी काफ़ी ज़्यादा हायर है, काफ़ी ज़्यादा हाई है। कुछ अदर वर्कर्स सब जो हैं वो यहाँ पर सफ़र कर रहे हैं जॉबलेसनेस से, ठीक है, पहले से ही लॉकडाउन से, लॉकडाउन के पहले से यहाँ पर सफ़र कर रहे थे उन्हीं से कि उनके पास नौकरी वगैरह नहीं थी। फिर उसका लॉकडाउन लगा तो वो बेचारे अगले दो दिन बाद ही यहाँ पर क्या हो गए, अपने घर की साइड चलना स्टार्ट हो गए, अपने गाँव की साइड जाना स्टार्ट हो गए। अब यहाँ पर आप देखोगे जब यहाँ पर इमिनेंट थ्रेट देखा उन लोगों ने, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिली माइग्रेंट वर्कर्स को, तो माइग्रेंट वर्कर्स खींचने लगे अपने घर की साइड, अपने होम की साइड, अपनी फैमिली की साइड, वो काफ़ी ज़्यादा उन्हें पावर दे सकता था। अब यहाँ पे देखोगे जो होम और फैमिली है वो मच स्ट्रॉन्गर काम कर सकती थी माइग्रेंट वर्कर्स के लिए। माइग्रेंट वर्कर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा जो हेल्प कर सकती थी वो उनकी फैमिली और वहाँ पर उनके लिए जितने भी यहाँ पर होम है, उनका घर है, वहाँ पर जाकर वो इन चीज़ों को बचा सकते थे, इन चीज़ों से लड़ सकते थे और वहाँ पर उनकी फैमिली ही सबसे ज़्यादा एक हेल्प करने वाली हेल्प कर, हेल्प कर सकती थी ऐसी सिचुएशन में, ठीक है। आप ये चीज़ यहाँ पे याद रखो, पूरे आर्टिकल में यही मेन चीज़ रखी गई है कि एक, एक माइग्रेंट वर्कर से एक लौती एक उसकी फैमिली है जो कि वहाँ पे हेल्प कर सकती है कहीं भी, अगर कहीं भी ऐसा क्राइसिस आता है तो वो अपने घर की तरफ ही जाते हैं क्योंकि उनकी फैमिली है एक स्ट्रॉन्ग जो बना सकती है उन्हें। आप देखोगे जो लेबोरेटरी कंडीशंस हैं यहाँ पे सेटल करती है इशू को, but comparative approach might help. अब देखो कि हिस्ट्री बताई गई है, पास्ट बताया गया है, सूरत में कैसे हुआ था, सूरत में 1979 की बात है, कुछ यहाँ पे भी जो है सैटेलाइट जो है वो गिरी, फिर उसके रिगार्डिंग बात हो रही है कि माइग्रेंट वर्कर्स थे, फिर से वो लोग अपने घर की साइड, अपने गाँव की साइड गए। सूरत में फिर 1994 में अगेन यहाँ पे सूरत की बात हो रही है, 1994 में जो है प्लेग बीमारी हुई जो चूहे से फैली थी, ठीक है, राइट से। प्लेग जो है, प्लेग ने काफ़ी ज़्यादा जो है, अ, लोगों को मारा था, आपको याद होगा काफ़ी ज़्यादा लोग मरे थे प्लेग बीमारी से। तो उसके बाद देखोगे जो, अ, सिक्स लाख माइग्रेंट वर्कर्स है, उन्होंने अपना घर यहाँ पर लीव देयर वर्क, अपना काम वाम छोड़कर अब रेलवे स्टेशन की तरफ गए ताकि वो अपने जो है गांव वगैरह जा सकें। फिर उसके बाद अदर हैंड पे देखें, जब डिमोनेटाइजेशन हुआ तब भी लोग अपने अपने जो है गाँव पहुँचे। उसके बाद 2020 में अब कोविड नाइन्टीन हुआ, यहाँ पे तो बहुत ही बुरी सिचुएशन देखने को मिली। क्यों, क्यों जाते हैं? अब आप देखोगे हर बार वो अपने घर पे ही भागते हैं। अपने घर पे क्यों भागते हैं? क्योंकि ये नहीं चाहते, they want, they did not want to die alone, अकेले यहाँ पे मरना नहीं चाहते, तो इससे अच्छा यहाँ पे फैमिली जाए, फैमिली के पास जाए, फैमिली उन्हें जाकर सपोर्ट करेगी। उसके बाद यहाँ पे आप देखो 2018 का C B R E survey. C B R E क्या होता है? कस्टमर सेटिस्फैक्शन सर्वे करा गया, जिसमें बताया गया young Indian millennials live with their parents, जितने अधिकतर लोग हैं वो सब अपने पेरेंट्स के साथ ही रह रहे हैं। अब यहाँ पे देखोगे कुछ रिचुअल्स वगैरह हैं, यहाँ पे बताया ये गया है कि अगर वो मर गए तो क्या होगा, ठीक है। तो रिचुअल्स क्या पर है, रिचुअल्स यानी कि क्या विधि विधाएँ सारी होती हैं मरने के बाद। तो ये मुस्लिम कम्युनिटी की बात हो रही है, ये हिंदू कम्युनिटी की बात हो रही है, तो आप देख सकते हो इन सारी बातों को। यानी कि आप ये चीज़, इस चीज़ के ऊपर फोकस करो, किसी भी अगर कोई किसी की डेथ हो जाती है तो उसकी क्रियाक्रम के लिए काफ़ी सारे लोग चाहिए होते हैं, है ना। तो अभी यहाँ पर अगर अकेला बंदा अपने जहाँ पे काम कर रहा है वहाँ पे अकेला रहता है, गांव वाले अपने जो है जो उनके फैमिली वगैरह वो सब गांव में रहती हैं, अलग रहते हैं, तो क्या होगा, वो अकेले मर जाएगा वहीं पे, कोई उसका क्रियाक्रम करने वाला भी नहीं होगा वहाँ पे। दैट इज़ वाई वहाँ पर क्या कर रहे हैं अभी जो है इनका मेन फोकस होता है सबसे पहले अपने घर पे जाएँ, इन सारी चीज़ों को देखते हुए। उसके बाद अब हम नेक्स्ट बात करें आगे की, तो जेंडर फैक्टर की बात हो रही है। पहले तो अभी यहाँ पर मेल ही मेल हुआ करते थे, यानी कि पहले यहाँ पर मेल सबसे ज़्यादा हुआ करते थे अर्बन में, मतलब अर्बन अपनी जो है अर्बन एरियाज़ में, अर्बन रीजन में सबसे ज़्यादा मेल जाके वर्क करते थे, शहरों में जाकर सबसे ज़्यादा मर्द जाते थे। लेकिन अभी क्या हो गया, फीमेल भी काफ़ी ज़्यादा जाने लगी हैं, फीमेल भी काफ़ी ज़्यादा हो गई हैं। और आप आज के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा जो है अब देखोगे फैमिली फैमिली साथ में रहती है, ठीक है, फैमिली फैमिली साथ में रहने लगी है। आप देखोगे धारावी देख लो, धारावी का एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पर, तो धारावी में कम से कम आप समझ लो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो है वो फैमिली है, पूरी की पूरी जो फैमिली रहती है। अब आप देखो अर्बन वर्कर्स जब अपने घर की तरफ जाते हैं तो क्यों जाते हैं, उन्हें डेथ का डर है, मरने का डर है, जहाँ पर कोई भी उनका प्रे करने के लिए नहीं है। जैसे मैंने भी आपको बताया उनके पीछे उसका क्रियाक्रम करने तक का भी कोई नहीं है, ठीक है। तो यानी कि बात क्या हो रही है पूरी की पूरी मिला के जो अपने उनकी फैमिली से रिलेटेड है कि एक फैमिली जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तरीके से काम कर सकती है किसी भी बंदे के लिए। तो ये जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनके लिए खासकर, और यहाँ पर ये लोग सोच के सबसे ज़्यादा जाते हैं अपने घर की अगर यहाँ पर चल रह गए, इनको कुछ हो गया तो इनका कोई क्रियाक्रम करने वाला भी नहीं रहेगा, इससे अच्छा घर पे जाओ, घर पे हम लोगों को ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। This is the article. Article important नहीं है, आपको देखना सुन रहे होंगे आप, आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट नहीं, बट दो चार चीज़ें हैं। माइग्रेंट वर्कर्स हैं, उनकी फैमिली क्या वर्क कर सकती है उनके लिए, है ना, फैमिली कितनी ज़्यादा सपोर्टिव हो सकती है उनके लिए, फैमिली क्या रोल प्ले करती है माइग्रेंट वर्कर्स के लिए, बस इतना आप याद रखो। अब, अब आपको आइडिया हो जाएगा कि फैमिली क्या रोल प्ले कर सकती है, कि माइग्रेंट वर्कर्स की क्या सोच होती है, और ये बिल्कुल राइट थिंकिंग है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप ये सारा आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं। अब ये हाईलाइटेड न्यूज़पेपर आपके पास आता ही है, तो आप इन आर्टिकल्स को रीड करा करिए ताकि आपको ज़्यादा और कंसेप्चुअल क्लैरिटी और ज़्यादा आ जाए। उसके बाद चलते हैं पेज नंबर सेवन के ऊपर। आते हैं पेज नंबर सेवन के ऊपर। सबसे पहले इस वाले आर्टिकल को डिस्कस करते हैं, books not bullets in Jammu Kashmir. अब यहाँ पे बुक्स होंगी, बुलेट्स वगैरह नहीं होंगी, यानी कि लड़ाई वगैरह ना हो, किताबें वगैरह हो। एजुकेशन के ऊपर बात हो रही है जम्मू कश्मीर में। आप देखोगे अभी सिचुएशन क्या क्या थी अगस्त फाइव को 2019 में बात हो रही है। पाँच अगस्त 2019 में क्या सिचुएशन बन के आई थी, आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करा गया, फिर उसके बाद क्या क्या इतनी अभी तक सिचुएशन बन के आ रही है, यानी कि एक साल हो गया, कल हमें एक साल हो गया ये सब करे हुए आर्टिकल 370 को यहाँ पे हटाए हुए। अब एक साल हो गया तो भी यहाँ पे सिचुएशन जो है काफ़ी ज़्यादा बुरी है। लेकिन अभी यहाँ पर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई 2020 यहाँ पर 2020 की, तो उसके रिगार्डिंग स्टेप्स देखे गए और बाकी सारी चीज़ें बताई गई कि क्या क्या हम लोग स्टेप उठाने वाले हैं जम्मू कश्मीर एरिया में। आप देखोगे 19 न्यू मॉडर्न स्कूल जो हैं वो ओपन होंगे, जैसा हमारा केंद्रीय विद्यालय होता है इंडिया में, है ना, on the pattern of Kendriya Vidyalaya यहाँ पर उसकी आ, उसकी तरह यहाँ पर जो 19 मॉडर्न स्कूल जो है वो डेवलप करे जाएँगे अगले तीन साल में। अपग्रेड करा जाएगा स्मार्ट आईटी इनेबल्ड क्लासरूम्स को, ताकि जो ई कंटेंट को डिलीवर करा जा सके। उसके बाद देखोगे Jammu Kashmir education investment policy 2020 ये भी फ्रेम करी जाएगी। प्रोजेक्ट जो है 327 करोड़ रुपए का ये भी दिया जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो दिया क्या जाएगा, ये रिसीव कर लिया गया है एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, ठीक है, ताकि वो लोग अपने एजुकेशन सेक्टर को और ज़्यादा मजबूत कर सकें। ओके, उसके बाद आप देखोगे जो अराइवल हुआ, यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लाया गया है। अब जो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है ये कमिटेड है कि यहाँ पे ये India a global knowledge centre of past peace with a focus on basic literacy, यानी कि अभी हमने कवर भी किया था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को काफ़ी बार, तीन चार दिन कवर किया था लगातार। तो अब बात क्या है कि अब देखोगे यहाँ पर आप बेसिक लिटरेसी के ऊपर काम होगा, न्यूमरेसी यानी कि वोकेशनल स्किल्स, ये सारी चीज़ों के ऊपर अब काम होने वाला है। ये सारी चीज़ें जम्मू और कश्मीर में भी अप्लाई होंगी। ओके, आप देखोगे जब प्राइम मिनिस्टर ने अभी क्या दिया, आत्म आत्मनिर्भर भारत को लेकर आया, उसके बाद गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा कमिटेड है ताकि वो इंश्योर कर सके एक डेवलपमेंट एजेंडा, यानी कि एक डेवलप कर सके, विकास लगातार करती रहे इन दोनों यूनियन टेरिटरीज में। कौन सी यूनियन टेरिटरीज में? जम्मू कश्मीर और लद्दाख में, यानी कि दोनों में अच्छी तरीके से डेवलपमेंट होता रहे और एजुकेशन के ऊपर अब काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से ध्यान दिया जाएगा। क्योंकि ये भी कहा जाता है, आप देखो आई फर्मली बिलीव जो एजुकेशन है वो एक सबसे अच्छा गिफ्ट हो सकता है जो कि हम अपनी जनरेशन को दे सकते हैं। क्वालिटी एजुकेशन एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा बेस्ट इन्वेस्टमेंट हो सकता है जो कि हम लोगों को रिटर्न में डिविडेंड पे ऑब्वियस सी बात करेगा। जब हम अपने जितने भी आने वाली फ्यूचर जनरेशन है, और आप, आप समझ सकते हो जो बच्चे हैं वो हमारे लिए फ्यूचर जनरेशन हो सकते हैं, तो अभी यहाँ पर क्या हो सकता है, अभी हम लोग अगर उन्हें अच्छी तरीके से एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे तो वो रिटर्न में हमें काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करेंगे, ऑब्वियस सी ऑब्वियस सी बात है। ओके, तो हमने यहाँ पे इस आर्टिकल को कवर किया कि अब आर्टिकल में क्या बात थी आपको पता चली गया कि एजुकेशन से रिलेटेड बातें हो रही हैं, कि एजुकेशन वगैरह के ऊपर काम करा जाएगा। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल है how to pay for the stimulus. आप देखोगे कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन, कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन काफ़ी महीनों से यही कवर करते जा रहे हैं, तो सिचुएशन जो है बुरी चल रही है, इकॉनमी जो है बहुत ज़्यादा डाउन चल रही है।
सीधे सीधे सटीक तरीके से पढ़ो। इकॉनमी जो है वो बहुत ज़्यादा डाउन चल रही है। अब इकॉनमी डाउन चल रही है तो हम लोग को पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। अब पैसे की ज़रूरत है, ऑब्वियस सी बात है, पैसे अगर हम पैसा होगा ज़्यादा तरीके, ज़्यादा पैसा होगा, ज़्यादा पैसा लगाकर हम ज़्यादा अच्छी तरीके से चीज़ों से निपट पाएंगे, तो हम पैसा लें किससे। अब जैसे मैंने एक आर्टिकल आया था, आप समझ लो रिसेंटली हमने आर्टिकल दो तीन पहले ही, दो तीन दिन पहले ही आर्टिकल कवर किया था, जिसमें कहा गया था, आपको ध्यान होगा तो वर्ल्ड बैंक से पैसा ले लिया जाए, इंडियन मॉनेटरी फंड से पैसा ले लिया जाए, उसके बाद यहाँ पे डेवलपमेंट में लगाया जाए, और इस आर्टिकल में कहा जा रहा है अपनी कंट्री से लिया जाए, वर्ल्ड बैंक वगैरह से ना लिया जाए, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो फॉलोअप करनी पड़ेंगी, उनकी कंडीशंस वगैरह। ओके, तो अभी हम देखें तो यहाँ पे कहा जा रहा है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आरबीआई, इससे पैसा ले लिया जाए और वहाँ पर लगा दिया जाए, इंस्टेड ऑफ बोरो करने से किससे, वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से लेने से बजाय अपनी ही कंट्री से आरबीआई से पैसा ले लिया जाए, है ना, आरबीआई से लोन ले लिया जाए और उसे डेवलपमेंट में लगाया जाए। अब देखो कुछ इश्यूज़ हैं, इश्यूज होंगे अगर हम वर्ल्ड बैंक से और आईएमएफ से लेते हैं पैसा, लोन लेते हैं in the form of a loan, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ इशू आते हैं। वो क्या है, पहला इशू यह है, एक तो कंडीशनलिटीज़ काफ़ी सारी होती हैं, यानी कंडीशंस काफ़ी सारी होती हैं जो कि फॉलो करनी ही पड़ेंगी, ठीक है। लोन के साथ जो है कंडीशन काफ़ी सारी होंगी जो कि इंडिया को फॉलो करनी पड़ेगी अगर लोन लेगा तो। सेकंड क्या है, जो लोन है वो बाउंड हो जाएगा to take some times to be negotiate, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा हमें किसी कंट्री को पे करना है तो काफ़ी ज़्यादा हमें टाइम भी लगेगा उस लोन को वापस रीपे करने में, और अगर हम आरबीआई से लेते हैं वो तो हमारी कंट्री में हम उसे पे कर ही देंगे। ओके, तो यहाँ पे ये बात कही जा रही है, आप इसे ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। अच्छा आर्टिकल था कि हम लोग लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, कि क्या कंडीशन होनी चाहिए, तो आप इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है टेकिंग न्यूक्लियर वल्नरेबिलिटीज सीरियसली। अब ये आर्टिकल किस चीज़ के ऊपर है, न्यूक्लियर वेपन्स के ऊपर है पूरा आर्टिकल। कुछ हिस्ट्री वगैरह बनाई बताई जा रही है जो कि आप हिस्ट्री में कवर करते ही होंगे। हिरोशिमा और नागासाकी में जो न्यूक्लियर बॉम्बिंग हुई थी, ठीक है, आपको याद होगा, तो काफ़ी ज़्यादा बुरी हालत हो गई थी। आप देखोगे स्टिल आज तक कुछ काफ़ी काफ़ी जो है सिचुएशन देखने को मिल जाती है उसके रिगार्डिंग। अभी देखोगे हिरोशिमा नागासाकी में कब यहाँ पे जो बॉम्ब ब्लास्टिंग हुई थी, 75 इयर्स, 75 साल पहले यहाँ पे ये काम हुआ था। 2 लाख लोग मरे, फिर 2 लाख लोग यहाँ पर जब ये बॉम्बिंग हुई उसके बाद 4-5 साल तक जो लोग हैं वो आप देख सकते होंगे, आपको ये, अ, पढ़ते भी होंगे जगह जगह पर कि जो, जो भी बच्चे पैदा होते थे वो सारे इंजर्ड वगैरह हुआ करते थे, टेढ़े मेढ़े हुआ करते थे, अपाहिज लोग पैदा हुआ करते थे, क्योंकि उसका जो है वो एक्सप्लोजन, उसका आप देख सकते हो क्या एक उसका जो इम्प्रेशन वो छोड़ गया था ऐसा, ठीक है, जो एक्सपोजर था उसका वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक था। तो अभी उसी के बाद बा-, बारे में बात हो रही है, जो न्यूक्लियर वेपन्स है उसी के लिए पूरा ये आर्टिकल है हमारा। जितने भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको क्या क्या यहाँ पर चीज़ें वो देखते हैं। अभी आप देखोगे डैमेज काफ़ी ज़्यादा बुरी तरीके से कर देते हैं। अगर आप कहीं भी न्यूक्लियर वेपन अगर इस्तेमाल करा जाता है तो वो बहुत बुरी तरीके से डैमेज कर देता है।
अब यहाँ पर ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये आप ये दो तीन लाइनें इंपॉर्टेंट है, ये इन्हें याद रख सकते हो और इन्हें नोट्स बना के रख सकते हो। कौन सी? आप देखोगे एक लाख छब्बीस हज़ार न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो बन चुके हैं, ठीक है, beginning of the atomic age. Atomic age जब यहाँ पे शुरू हुआ था, एटम बम बनने स्टार्ट हुए थे, तब से यहाँ पर इतने जो है वो बिल्टअप कर चुके हैं। अब उसके बाद बात करोगे जो 2000 है, ओवर 2000, 2000 से ऊपर यहाँ पर जो है उनकी टेस्टिंग हो चुकी है। टेस्टिंग खुले एरिया में, बहुत दूर दूर जाकर खुले एरिया में जाकर टेस्टिंग वगैरह करते हैं, एनवायरनमेंट वगैरह सब कुछ उससे बर्बाद हो जाता है, ठीक है। तो अभी आप बात करेंगे जो प्रॉब्लम्स हैं इसे रोकने के लिए, वो अभी हम बात करें कि इसे हम रोक कैसे सकते हैं। जो ये यूज़ है न्यूक्लियर वेपन्स का, ये इम्पॉसिबल है, बहुत कम ही तरह से इसका यूज़ करा जाएगा या फिर यूज़ करा जाता है बहुत कम ही तरह से, जब बिल्कुल सिचुएशन बहुत वर्जन हो जाएगी तो इसका इस्तेमाल करा जाता है, अदरवाइज यहाँ पे इसका इस्तेमाल नहीं करा जाता। आप देखोगे जो न्यूक्लियर वेपन है सो डिस्ट्रक्टिव, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है, पूरी कंट्री को बर्बाद कर देगा, सिटीजन्स को जो है सबकी यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा बुरी हालत होने वाली है जहाँ पर ये गिरेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ सबसे पहले बात हो रही है, जो ये यूज़ है न्यूक्लियर वेपन का वो इम्पॉसिबल कहा जा रहा है, ठीक है। इम्पॉसिबल होता है मतलब ये नहीं है कि छोटी मोटी बातों में यहाँ पर, छोटी मोटी लड़ाइयों में ही, छोटे मोटे वॉर में ही जो है न्यूक्लियर वेपन हमेशा स्टार्ट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता। अब एक इल्यूजन भी है यहाँ पर, मिथ क्या है कंट्रोल को लेकर, जो एक कंसर्न्स है कि कंट्रोल करा जा सकता है, लेकिन यहाँ पर रियल वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो हम इस न्यूक्लियर वेपन को कंट्रोल नहीं कर सकते। अगर यहाँ पे अगर ऐसा हो जाता है न्यूक्लियर वेपन, न्यूक्लियर वेपन कहीं पे एक्सप्लोड होता है तो उसको कंट्रोल नहीं करा जाता, नहीं, नहीं करा जा सकता। उसके बाद उसका एक्सपोजर भी नहीं करा जा सकता कंट्रोल। आप देखोगे रियल वर्ल्ड में ये जो है पॉसिबल है ही नहीं कि यहाँ पे पूरी तरह से कंट्रोल कर सकें न्यूक्लियर वेपन को, ठीक है। तो उसी के रिगार्डिंग बात थी, इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं थी, बस एक डेटा था आपको वो यहाँ पे याद रख सकते हो, एक लाख छब्बीस हज़ार और दो हज़ार वाला यहाँ पे, और कुछ यहाँ पे चीज़ें हैं जो आप ध्यान रख सकते हो। तो हमने कवर किया इसे एडिटोरियल्स को। चलते हैं अपने पेज नंबर एट के ऊपर। आप देखोगे जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है वो स्टेप उठाने को कह रही है एलजी प्लांट के ऊपर। आप देखोगे जो एलजी प्लांट है हमारा कहाँ पर, आंध्र प्रदेश में एलजी यहाँ पे पॉलीमर्स प्लांट था विशाखापट्टनम में, जहाँ पर स्टायरीन गैस वगैरह निकली, काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोजन हुआ। आप देखो स्टीरिन गैस जो है वो लीक हुई थी, है ना, जहाँ पे सिचुएशन देखने को मिली। तो उसके रिगार्डिंग बात हो रही है, जो एनजीटी है और कुछ कमिटीज़ है वो मिलकर बात करने वाली हैं कि इसको बंद कर देना चाहिए, जो एलजी प्लांट है उसको क्लोज कर देना चाहिए। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल जो है हमारा वो ई आई ए से रिलेटेड है, एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट, ठीक है। सबको पता है क्या होता है, इसके बारे में मैंने दो तीन दिन पहले काफ़ी ज़्यादा डिटेल में कवर किया है, तो आज मैं आपको कुछ बातें बताने वाला हूँ इसके बारे में। तो एनआईए के बारे में चलो हम लोग पढ़ लेते हैं, थोड़ी बहुत बातें हैं। तो आप देखोगे जो ईआईए है ये बायोडाइवर्सिटी और एनवायरनमेंट, ये यूपीएससी की तरफ से गिवन टॉपिक है, इसके अंदर हमारा ईआईए आएगा। सबसे पहले मैं आपको एक बता देता हूँ ईआईए का काम क्या होता है। इसका काम हो ये होता है कि अगर हम कोई भी प्रोजेक्ट लगा रहे हैं एनवायरनमेंट, उसके कहीं भी आप जिस देखोगे कोई भी रीजन हुआ, ठीक है, कोई भी एरिया हुआ, वहाँ पे अगर हम कोई भी प्रोजेक्ट लगा रहे हैं जो कि डेवलपमेंट के लिए काम करेगा, लेकिन अब यहाँ पे प्रोजेक्ट लगाने के साथ साथ हम इस बॉडी से ये चीज़ ध्यान देते हैं कि उसका इम्पैक्ट क्या पड़ने वाला है आने वाले टाइम पे, यानी कि आज हमने बॉडी लगा दी तो उसका कल क्या इम्पैक्ट पड़ेगा।
कल या आने वाले टाइम में उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, कहीं बुरा असर तो नहीं पड़ेगा। अगर बुरा असर पड़ेगा तो उसको मेजर करने के लिए, उसको टैकल करने के लिए, उससे लड़ने के लिए, ठीक है, तो ये बॉडी हमारी काम करती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप ध्यान रखना। जो एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, नाम से याद हो रहा होगा कि जो एनवायरमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा किसी भी डेवलपमेंटल बॉडीज़ का या फिर किसी भी हमारा कोई भी प्रोजेक्ट का क्या असर पड़ने वाला है एनवायरमेंट के ऊपर, इसलिए हमारी ये बॉडी बनी है और इसीलिए यहाँ पर ये बॉडी हमारी काम करती है। नाउ नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। यहाँ पर आप देखोगे जो स्मगलिंग केस हुआ था केरल में, उसी के रिगार्डिंग बात हो रही है, इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। जो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट है वो हमारे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ईडी। ईडी के बारे में पढ़ लेते हैं। तो ईडी क्या है हमारी, एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है, यानी कि जितने भी लॉज वगैरह हैं उनको लागू करती है, कानून वगैरह लागू करती है। आप देखोगे ये किस चीज़ से रिलेटेड बातें करती है, इकोनॉमिक क्राइम्स जो हैं, अर्थशास्त्र से रिलेटेड जो क्राइम्स होते हैं इंडिया में, इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं, उनसे रिलेटेड यहाँ पर ये बॉडी हमारी काम करती है कि उनसे कैसे निपटा जा सके, इसलिए हमारी ये बॉडी आई है। ये यहाँ पे एक पार्ट है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ठीक है। याद रखना इस चीज़ को कि यहाँ पर क्या काम है इसका, काम यह है सिर्फ और सिर्फ जितने भी हमारे इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं इंडिया में उन सबको कैसे रेगुलेट करना है, दैट इज वाई यहाँ पे ये बॉडी लाई गई। उसके बाद पेज नंबर नाइन के ऊपर आते हैं। पेज नंबर नाइन पे हमारे लिए कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। पेज नंबर टेन पे आप देखोगे India move on article 370, यानी कि जो इंडिया का मूव था, इंडिया का यहाँ पर जो स्टेप था आर्टिकल 370 के लेकर आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करा, तो ये इलीगल है, इनवैलिड है, ऐसा हमारा चाइना कहता है। कहता रहे, कहता है तो हम कौन सा सुन रहे हैं इसकी। उसके बाद चलते हैं आगे, जब अभी तक सुनी नहीं तो अब क्या सुनेंगे। पेज नंबर इलेवन के ऊपर कोविड नाइन्टीन ने मेडिकल टेक फिल्म फर्म्स को काफ़ी ज़्यादा हिट करा है, काफ़ी ज़्यादा बुरी तरह से हिट करा है, जिनसे उनकी हा-, हालत जो है वो बहुत बुरी हो चुकी है। आप देखोगे जो इंडस्ट्री एसोसिएशन क्या कहती है, जो सेल्स हैं, जो बिक्री है वो गिर चुकी है फिफ्टी परसेंट तक। अप्रैल और जून का यहाँ पे डेटा बताया जा रहा है, पचास परसेंट तक गिरावट हो गई है, तो यहाँ पे सिचुएशन बहुत बुरी बन चुकी है उनके लिए। उसके बाद जो एमनेस्टी क्या कहती है, जो एनएचआरसी है, एनसीडब्ल्यू, जो जम्मू और कश्मीर के ऑफिसेस हैं उनको ओपन कर देना चाहिए। कौन ओपन करेगा? हमारी एनएचआरसी और एनसीडब्ल्यू। अब यहाँ पे दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, NHRC, NHRC national human right commission क्या है और नेशनल कमीशन फॉर वुमेन क्या है। ये सारे प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव आर्टिकल्स हैं और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस वजह से हम छोड़ेंगे नहीं कुछ भी आर्टिकल, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे national human right commission of India एक स्टैट्यूटरी पब्लिक बॉडी है जो कि आई 12 अक्टूबर 1993 को ये बॉडी आई। उसके बाद आप देखोगे ये जो हमारे, ये किस लिए काम करती है, rights to relating to life, liberty, equality and dignity of the individual guarantee act, okay. यानी कि यानी कि जो ह्यूमन के राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करती है, ठीक है, उनको बचाती है। कौन कौन से राइट्स को? रिलेटिंग टू लाइफ, यानी कि किसी भी इंसान को, जितने भी सिटीजन्स हैं हमारे इंडिया के, उनको जीने का हक है, उनको पूरी लिबर्टी है, इक्वालिटी है, उनको डिग्निटी है, पूरी पूरी राइट टू, ये सारी चीज़ें हमारे राइट्स हैं उन सब चीज़ों के, तो उन सबको प्रोटेक्ट करने के लिए हमारी एनएचआरसी काम करती है। और जो नेक्स्ट है हमारा नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, ठीक है, नेशनल कमीशन फॉर वुमेन आती है एनसीडब्ल्यू, ये अभी हमारी स्टैट्यूटरी बॉडी है गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जो कि जनरली कंसर्न करती है, जो गवर्नमेंट है, सरकार है, सरकार को एडवाइस करती है किस चीज़ के ऊपर, जितने भी हमारे पॉलिसी मैटर्स होते हैं अफेक्ट करते हैं वुमेन्स को, यानी कि जितने भी वुमेन्स को अगर समझ लो परेशानी होती है किसी भी मैटर से, तो उसके रिगार्डिंग जो है ये हमारी बॉडी है एनसीडब्ल्यू, वो गवर्नमेंट को, सरकार को इस चीज़ के या इस चीज़ के रिगार्डिंग जो है एडवाइस देती है कि ये चीज़ें ऐसे नहीं ऐसे चलनी है। तो आगे चलते हैं। अब एमपी क्या कहता है, MP should not get GI tag for basmati rice, यानी कि बासमती राइस के लिए एमपी के पास जीआई टैग नहीं होना चाहिए, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग नहीं होना चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए जीआई टैग, ज्योग्राफी के पर्पज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जीआई टैग होता क्या है, अगर किसी भी हमारे प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल जाता है तो क्या बेनिफिट्स मिलते हैं उसे, तो आप देखोगे जीएस थ्री में हमारा ये टॉपिक आता है GI tag, intellectual property rights, ये यूपीएससी की तरफ से गिवन टॉपिक है। टॉपिक है हमारा जीआई, ज्योग्राफिकल इंटीग्रेशन। ये एक यहाँ पर देखोगे टैग है जो कि किसी भी प्रोडक्ट को, राइस कुछ भी हो, राइस हो, वीट हो, किसी भी कोई भी चीज़ हो, ठीक है, उसको जीआई टैग दे दिया जाता है। अगर उसकी कुछ चीज़ें देखने के बाद उसकी कुछ यहाँ पे खासियत होती है तो यहाँ पर एक साइन दे दिया जाता है प्रोडक्ट को, उसको एक यूनिक ज्योग्राफिकल ओरिजिन के ऊपर, ठीक है, जो भी प्रोडक्ट यहाँ पे जिस यहाँ पर एक यूनिक ज्योग्राफिकल ओरिजिन से हुआ है, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यूनिक तरीके से जो है उसको उगाया जाता है, ये मार्क ऑफ ऑथेंटिसिटी दे देता है। यानी कि जो जीआई टैग अगर किसी को दे दिया तो यहाँ से ये पता चल जाता है कि वो ऑथेंटिक प्रोडक्ट है, कि हाँ वह ओरिजिनल चीज़ है, ठीक है, कॉपी वगैरह नहीं है। तो जीआई टैग का यहाँ पे ये भी फायदा होता है। जीआई टैग इंडिया में गवर्न करा जाता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ गुड्स के द्वारा, रजिस्ट्रेशन प्रोटेक्शन एक्ट 1999 के द्वारा यहाँ पे इसको गवर्न करा जाता है। बेनिफिट्स क्या मिलते हैं अगर कोई भी प्रोडक्ट जीआई टैग में आता है तो सबसे पहले ये प्रोवाइड करता है एक लीगल प्रोटेक्शन, यानी कि मान लो कोई भी, जैसे कि अभी क्या हुआ, बासमती राइस के ऊपर जीआई टैग देने को मना कर दिया कि यू एमपी को जीआई टैग नहीं देना चाहिए बासमती राइस के ऊपर, है ना। तो अभी यहाँ पे क्या बात, अगर टैग दे देते तो क्या क्या फ़ायदे होते हैं, अगर दे देते तो सबसे पहले एक लीगल प्रोटेक्शन मिल जाती कि हाँ भाई ये चीज़ें यहाँ से उगती हैं और नाम जगह क्या हो जाता कि हाँ यहाँ से उग के आई है ये चीज़, ठीक है। तो एक जियोग्राफिकल इंडिकेशन मिल जाता कि एमपी में ही बासमती राइस उगता है। उसके बाद आप देखोगे ये प्रमोट करती है इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी को, ठीक है, for producer of, for producer of goods produce in a geographical territory, यानी कि इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस जाती है। कैसे प्रोड्यूस होगी, क्योंकि अगर एक जीआई प्रोटेक्शन मिल जाएगा किसी भी चीज़, किसी भी प्रोडक्ट को इंडिया में, तो उसकी जो है एक्सपोर्ट वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से होगा, क्योंकि वो एक ऑथेंटिक प्रोडक्ट कहलाया जाएगा। यानी जीआई टैग मिल गया तो एक ओरिजिनल प्रोडक्ट है तो उसकी एक्सपोर्टिंग ज़्यादा होगी। फिर उसके बाद क्या होगा, एक्सपोर्टिंग ज़्यादा होगी तो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी यानी इकॉनमी में भी ज़्यादा ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो आप जीआई टैग के बारे में हमने चीज़ें कवर करी।
नाउ नेक्स्ट चलते हैं आगे। आगे क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट, उसके बारे में बात करते हैं। पेज नंबर लास्ट पर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। उसका, उससे पहले एक आर्टिकल ये देखते हैं, लेबनान को हमने अभी देखा, ठीक है, लेबनान की लोकेशन हमने अभी देखी, उसकी जो कैपिटल है बेरूत, वहाँ पर अभी जो है एक्सप्लोजन हुआ है, तो अभी वो कितनी डेथ हो गई है वहाँ पे 135, इसके बारे में हमने अभी एडिटोरियल में कवर किया है। नेक्स्ट जो है, जो सेंटर है वो फॉर्मुलेट करेगी research and development policy को, ताकि जो ड्रग डिस्कवरी है उसको जो है मेंटेन करके चला जा सके। नाउ नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन आज के लिए, क्योंकि रोज क्वेश्चन देते हैं हम लोग, तो आज भी आपके लिए क्वेश्चन है सेबी। सेबी क्या है, ठीक है, और सेबी कब फॉर्म हुई थी और सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। दीज आर द थिंग्स जो कि आपको बतानी है। चलो सेबी के बारे में आप लोगों को ये क्वेश्चन है तो ज़रूर आप लोग बताएं, जितने भी देख रहे हैं कमेंट करें। चलो फिर अब नेक्स्ट आर्टिकल और last article of the day क्या है हमारे, पोकल्ली राइस जो है सीडलिंग्स, पोकल्ली राइस की जो सीडलिंग्स है वो ट्रैवल करेगी केरला से सुंदरबंस तक, यानी केरला से सुंदरबन तक यहाँ पे इसको उगाया जाएगा। और आप इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, मैंने सर्च करा तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है यूपीएससी के लिए, ठीक है, ये जरा सा टॉपिक जो, जो कि कोई भी ध्यान नहीं देगा इसके ऊपर, लेकिन ये जो पोकल्ली राइस है, ठीक है, पोकल्ली पैडी जो हो गया, धान जिसे कह देते हैं, पोटे-, पोकल्ली धान जो होता है वो इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है हमारे लिए यूपीएससी के, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी इस चीज़, इस, इस चीज़ के ऊपर, तो बाद में जाके मुझे पता चला। नाउ चलो इसके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। टेलीग्राम पर मैंने इसके बारे में नोट्स दे दिए हैं, एनजीटी ये सारी चीज़ें तो हमने अभी कवर कर ली हैं, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली हैं, प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव न्यूज़ हैं। अब प्रीलिम्स बेस्ड है, मैंने यहाँ पे लिख दिया है पोकल्ली पैडी। पोकल्ली पैडी के बारे में रिसर्च किया, मैं बार बार कह रहा हूँ इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर अब ये जो, अ, क्या है देखोगे, सेंट्रल केरला में जो है उगल, उगाई जाती है पोकल्ली पैडी, जितने भी धान है पोकल, पोकल्ली, ये क्या होता है, जो पोकल्ली क्यों कहा, कहा गया है नाम इसे, इसकी एक खासियत है। क्या खासियत है, क्योंकि एक जो ग्रो होती है इसकी जो हाइट होती है अप टू 2 मीटर, 2 मीटर की इसकी हाइट हो जाती है, ठीक है, 2 मीटर तक यहाँ पे ये ग्रो होती है। जीआई टैग जो पोकल्ली का है यहाँ पे एक salt water tolerant paddy grown in the coastal fields, coastal fields में यहाँ पे ये ग्रो होती है, उगाई जाती है कोस्टल फील्ड्स में। कहाँ कहाँ पर, Alappuzha, Ernakulam, Thrissur district of Kerala. Important चीज़ है, इसको नोट कर लेना कहाँ पे ग्रो होती है पोकल्ली, अ, पोकल्ली पैडी जो है हमारी, कहाँ पे ग्रो करी जाती है। अब हमने पोकल्ली राइस के बारे में बात करी थी, वो भी हमारी थ्रिसुर डिस्ट्रिक्ट, एर्नाकुलम और अल्पजुला में यहाँ पर जो है ग्रो होती है, ठीक है। अब जो ये ट्रेडिशनल फार्मिंग है पोकल्ली पैडी की, ये फेस करती है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फार्मर्स, क्योंकि फार्मर्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिटर्न नहीं मिल पाता है इसके रिगार्डिंग, ठीक है, अच्छा मार्केट, मार्केट में अच्छा पैसा नहीं मिल पाता है। अब यहाँ पे देखोगे कुछ लोकल सोसाइटीज़ हो गए, कोऑपरेटिव बैंक्स हो गई, मनरेगा हो गया, ये सारे ग्रुप जो हैं ये स्टेप करा इन्होंने ताकि जो प्रोटेक्ट कर सकें इस वैरायटी ऑफ राइस को, यानी पोकल्ली राइस को जो है इसको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करा इन सबने एक स्टेप उठाया, क्योंकि जो लोकल पीपल है वहाँ पे उनका विश्वास यह है कि जो इस ये चावल है इसके अंदर कुछ मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं, यानी कुछ दवाइयाँ वाली प्रॉपर्टीज़ हैं। अब देखोगे जो पोकल्ली एक एंशिएंट फार्मिंग प्रैक्टिस हो गई है, पोकल्ली काफ़ी ज़्यादा पुराना हमारा फार्मिंग प्रैक्टिस है। वन ऑफ जो सीज़न है राइस फार्मिंग का, यानी कि जो राइस की फार्मिंग करी जाती है कौन से सीज़न में करी जाती है, आप देखोगे ऑल्टरनेट होती रहती है with another, with another season of prawn culture. Prawn culture यानी कि, अ, अब आप देखोगे जो झींगा वाला कल्चर आ जाता है ना, तो उसके रिगार्डिंग। ओके, तो अभी हमने बात कर ली पोकल्ली के बारे में, आप इन सारी चीज़ों को लिख सकते हैं कहीं पर। अभी आप देखोगे जैसे मैंने अभी बताया जो पोकल्ली वैरायटी कहाँ कहाँ पे ग्रो होती है, अल्पजुल्ला, एर्नाकुलम, थ्रिसुर डिस्ट्रिक्ट, तो यहाँ पे ये सब चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट चीज़ है, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी मैंने, तो आप इस चीज़ के बारे में भी याद कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर हमने कवर कर लिया है पूरा का पूरा न्यूज़पेपर। तो गाइज अभी अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन जरूर दबा देना। और टेलीग्राम का जो लिंक है उन्हें डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, अगर आपको टेलीग्राम पर सारे नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए बाय बाय।